Welcome back to Vikram tutorial chemistry set number two यानी bihar Board के बहुत ही इंपॉर्टेंट सेट लेकर आए हैं, जिसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर बतलाया जाएगा और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। जितना भी हम आप लोग के लिए सेट लगातार ला रहे हैं, आप लोग कंप्लीट दे करके जो इंपॉर्टेंट लगे उसे कॉपी में नोट कर लें और लगातार तैयारी करते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन के साथ। NaCl crystal की संरचना होती है। सबसे पहले आंसर बताने से पहले मैं बता दूं कि जो भी इंग्लिश वर्जन के स्टूडेंट होंगे वो आप नीचे में क्वेश्चन को देख पाएंगे और एबीसीडी में हम आंसर बता ही देंगे, उसको ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो NaCl crystal की संरचना कैसा होता है, तो होता है फलक केंद्रित यानी फेस सेंटर, यानी NaCl का जो स्ट्रक्चर होता है वो होता है फेस सेंटर। और CaCl अगर यही क्वेश्चन में रहता तो उसका होता है बॉडी सेंटर यानी पिंड केंद्रित, ठीक है। घनाकार संरचना में पिंड केंद्रित परमाणु की समन्वय संख्या कितनी होती है, तो ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यानी बॉडी सेंटर क्यूबिक जिसको बीसीसी कहते हैं, उसका कोऑर्डिनेशन नंबर जो होता है वो एट होता है, और एफसीसी अगर रहता तो उसका आंसर बारह यानी ट्वेल्व रहता, डी नंबर ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं, मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या कितनी होती है, तो मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या होती है सात, याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट, खतरनाक इंपॉर्टेंट है। भौतिक अधिशोषण की दर किसके द्वारा बढ़ता है, तो भौतिक अधिशोषण की दर तापक्रम को घटाने से बढ़ता है और तापक्रम बढ़ाने से आपका क्या होता है, घट जाता है, याद रखिएगा, ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। यही रासायनिक अधिशोषण में उल्टा काम होता है। वेग स्थिरांक का मान किस पर निर्भर करता है, तो वेग स्थिरांक का मान निर्भर करता है तापक्रम पर, यानी इसका फॉर्मूला से होता है K equal to A E to the power minus E A by R T से होता है, इसलिए इसका आंसर होगा डी, टेम्परेचर इसका सही हो जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, लोहा एक क्या है, तो लोहा एक फेरोचुंबकीय पदार्थ है। लोहा जो है वो फेरोमैग्नेटिक है और पैरामैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक का बहुत सारे एग्जांपल हम वीडियो के माध्यम से बता चुके हैं। आप लोग हमारा केमिस्ट्री का जितना भी वीडियो हम बनाए हैं, खासकर बिहार, झारखंड, आपका सीबीएसई, सभी के लिए हम वीडियो बनाए, तो आप जरूर से जरूर देखें, उसका लाभ उठाएं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आर्हेनियस का समीकरण क्या है, तो आर्हेनियस के जस्ट बात कर रहे थे अभी, K equal to A E to the power minus E A by R T, option number A इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, आप देख सकते हैं, ठीक है। निम्नलिखित में कौन कोलिगेटिव प्रॉपर्टी नहीं है, यानी कौन कोलिगेटिव गुण नहीं है, कौन अनुसंख्यिक गुण नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा वाष्प दाब, ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा, ठीक है। वेपर प्रेशर नहीं होता, वाष्प दाब में अवनमन इसका होता है, बाकी परासरण दाब, क्वथनांक में उन्नयन या हिमांक या टिभांग लिखा गया है तो वो गलती है, तो हिमांक में अवनमन, ये सारे कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज होता है, चार कोलिगेटिव गुण होता है, ठीक है। एक होता है वाष्प दाब में अवनमन। आगे बढ़ते हैं, विद्युत अपघटन का उपयोग होता है, तो यानी इलेक्ट्रोलिसिस का उपयोग क्या होता है, तो विद्युत शोधन में भी होता है और विद्युत लेपन में भी होता है, यानी इसका आंसर हो जाएगा सी, ठीक है, यानी बोथ हो जाएगा, ठीक है, विद्युत शोधन में भी होगा और विद्युत लेपन में भी होगा। जल में साबुन के कोलाइडी कण क्या होते हैं, तो कोलाइडी कण जो होते हैं साबुन के ऋणावेशित होते हैं, क्या हो जाएगा, ऋणावेशित, याद रखिएगा।
आगे बढ़ते, दूध है तो दूध है जल में वसाओं का डिस्पर्सन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दूध को पायस कहा जाता है यानी इमल्सन कहा जाता है। और यहाँ पे इसका इंग्लिश में भी क्वेश्चन देख सकते हैं, ठीक है। मिल्क क्या है, सी एच आई थ्री का प्रतिरोधी प्रभाव क्या है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये आ चुका है सॉरी Bihar Board में, ठीक है। तो और Bihar Board के लिए क्वेश्चन भी बता रहे हैं, तो ये हो जाएगा मुक्त आयोडीन के कारण। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट होगा, लिबरेशन ऑफ फ्री आयोडीन। निम्नलिखित में कौन एक सेकेंडरी एल्काइल हैलाइड है? तो सेकेंडरी एल्काइल हैलाइड है ऑप्शन नंबर डी, यानी आइसोप्रोपाइल क्लोराइड। यानी ध्यान रखिएगा isobutyl chloride, isopentyl chloride, neopentyl chloride, ये आपका सेकेंडरी एल्काइल हैलाइड नहीं है। और इसका अगर डिटेल से जानना चाहते हैं तो आप लोग मुझे कमेंट करके मुझे बताइए। और हम इतना ही कहना चाहते हैं, आप कंटिन्यू वीडियो को देखें, आपको हर एक क्वेश्चन आपको आएगा। आगे बढ़ते हैं, C F two C L two का उपयोग होता है। अभी जस्ट एक से पहले वाले वीडियो में हमने बताया था कि C F two C L two को कहते हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन, और इसका यूज जो होता है वो प्रशीतक, शीतक, ठीक है, और या कूलेंट, रेफ्रिजरेंट के रूप में यूज होता है। तो इसका आंसर होगा option number D. Alkyl halide को अल्कोहल में बदला जाता है, ये क्वेश्चन Bihar Board में आ चुका है और इसका आंसर होगा सब्स्टिट्यूशन यानी विस्थापन के द्वारा। एल्काइल हैलाइड को अल्कोहल में किसे बदल सकते हैं? सब्स्टिट्यूशन यानी विस्थापन के द्वारा, ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी देख सकते हैं। लुकास परीक्षण बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है। लुकास परीक्षण का उपयोग होता है तो अल्कोहल में विभेद करने में, यानी Lucas test is use to distinguish, तो ये हो जाएगा अल्कोहल में डिफ्रेंशिएट ऑफ अल्कोहल, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, फेलिंग परीक्षण किसके लिए धनात्मक होगा? तो फेलिंग विलयन जो होता है वो एसिटल्डिहाइड देता है, बाकी ये सभी नहीं देते, एसीटोन, ईथर, एमीन ये सभी नहीं देता, इसलिए इसका एसिटल्डिहाइड होगा। और एसिटल्डिहाइड देखिए हिंदी में थोड़ा सा लिखने में भी थोड़ा सा कहीं कहीं दिक्कत हो जाता है, तो इसलिए इंग्लिश जरूर आप जरूर देखेंगे, ठीक है। निम्नलिखित में किसमें एल्डोल संघनन नहीं होगा? तो एल्डोल संघनन बेंजल्डिहाइड नहीं देगा, क्योंकि बेंजल्डिहाइड जो होता है वो कैनिजारो रिएक्शन देता है, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट का सामान्य सूत्र क्या है? तो कार्बोहाइड्रेट का सामान्य सूत्र है सी एक्स एच टू ओ का होल वाई, ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट हो जाएगा। ग्लूकोज की वलय संरचना में कायरल कार्बन परमाणु की संख्या कितनी है? तो चार है। ग्लूकोज में कायरल कार्बन कितना होगा? चार, बहुत ही इंपॉर्टेंट, याद रख लीजिएगा। किस ग्रुप के तत्वों को संक्रमण तत्व कहा जाता है? खतरनाक इंपॉर्टेंट, तो डी ब्लॉक, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, खतरनाक से भी खतरनाक इंपॉर्टेंट है। सोडियम आवर्त सारणी के किस ग्रुप का तत्व है? तो सोडियम, पोटेशियम, लिथियम सभी ग्रुप एक एक के तत्व है, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। एक्स ई एफ का आकार होता है, बहुत ही खतरनाक इंपॉर्टेंट, स्क्वायर प्लेनर, इसका करेक्ट आंसर होगा यानी ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ध्यान रखिएगा, बहुत ही खतरनाक इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, निम्नलिखित में कौन सी धातु प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती है? तो ऑप्शन देखते हैं नीचे आगे साइड में है, ठीक है, आगे वाला में।
यहाँ पे इसका ऑप्शन देख सकते हैं, सोडियम, लोहा, जिंक और सोना। तो इसका आंसर होगा सोना। सोना जो है मुक्त अवस्था में पाया जाता है, याद रखिएगा। निम्न में कौन क्षारीय भूमि तत्व है जिसको अल्कालिन अर्थ मेटल कहते हैं? इसका आंसर होगा कैल्शियम। कैल्शियम, मैग्नीशियम, ये बेरियम, ये तीनों जो होता है क्षारीय भूमि तत्व कहलाते हैं। निम्नलिखित में कौन सा धातु साधारण तापक्रम पर द्रव होता है? तो याद रखिएगा पारा, ध्यान रखिएगा धातु में पारा, और अगर अधातु में पूछे तो bromine. O H C H two C H two O H का यूपेक नाम क्या है? तो यूपेक नाम हो जाएगा, देखिए कॉमन नाम इथिलीन ग्लाइकोल होगा, ऑप्शन नंबर ए, लेकिन यूपेक नाम पूछा है तो यूपेक नाम हो जाएगा इथेन वन टू डाई ऑल, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर हो जाएगा ख, यानी यानी ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रतिरक्षी सोल होते हैं, यानी प्रोटेक्टिव सोल्स क्या होते हैं? तो विलायक नहीं होते हैं, लायोफिलिक होते हैं, ठीक है। तो ये आज के इस वीडियो में आप लोगों ने देखिए कम समय में देखिए 28 क्वेश्चन, ये 6-7 मिनट के अंदर में आप लोग 28 क्वेश्चन कंप्लीट किए। तो लगातार Vikram Tutorial को फॉलो कीजिए अगर अभी तक नहीं फॉलो किए हैं, और बिहार बोर्ड के एग्जाम के बाद आप हमारे चैनल में कंपटीशन से रिलेटेड सारे वीडियो को देख सकते हैं, जो कि एग्जाम के लिए खतरनाक से भी खतरनाक साबित होगा। तो प्लीज आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दूसरे दोस्त को भी बताएं जो बिहार बोर्ड का तैयारी कर रहे हैं। Thank you very much.